विशेष सत्र जो दिल्ली विधानसभा में चल रहा है, उसको लेकर के जिस तरह से भ्रष्ट शराब मंत्री सिसोदिया ने शराब घोटाला पर जनता और विपक्ष के सवालों से पैदा हो रहे दबाव को कम करने के लिए दिल्ली विधानसभा पटल का इस्तेमाल आज किया है। और मैं ये कहना चाहता हूँ, आज विशेष सत्र में दिल्ली की जनता को ये उम्मीद थी कि शराब पॉलिसी पर उठ रहे सवाल और भ्रष्टाचार के जो विषय निकल के आए हैं, उस पर शायद मंत्री जी, एक मंत्री की हैसियत से वहाँ जनता के सामने वो पक्ष रखेंगे या उन बातों के, उन सवालों के जवाब देंगे जो शायद आज दिल्ली की जनता और देश की जनता के जहन में घूम रहे हैं। अफसोस ये होता है कि विधानसभा के पटल का इस तरह का प्रयोग ये दुरुपयोग की श्रेणी में आता है या नहीं आता, और दिल्ली विधानसभा के का इस्तेमाल आखिर क्यों किया गया, प्रश्न इस बात का भी है। क्योंकि जिस तरह से सीबीआई की एफआईआर में सिसोदिया का पहली पंक्ति में नाम है, सिसोदिया जी को जिस तरह से सीबीआई की एफआईआर से डर लग रहा है और शराब घोटाले को लेकर के कोई उनकी टिप्पणी, कोई बयान कहीं इस तरह से रिकॉर्ड पे ना आ जाए कि कहीं सीबीआई उनको अपने पास ना बुला ले, शायद उसी वजह से उन परेशानियों से या उन सवालों से बचने के लिए या जनता के उन प्रश्नों का जवाब जो जनता चाहती है उनसे बचने के लिए आज इस पटल का प्रयोग किया गया है। सवाल ये उठता है कि ये प्रश्न मंत्री की हैसियत से दिया गया जवाब जो आज पटल पे सिसोदिया जी ने रखा, या एक साधारण विधायक के तौर पर। तो 280 के तहत आज सिसोदिया जी ने एक बड़ा लंबा चौड़ा भाषण दिया। हालांकि इस 280 के तहत आज उनका नाम भी लिस्ट में नहीं था, 10 लोगों को इस पे बोलना था, अचानक से सिसोदिया जी का नाम लिया जाता है और सिसोदिया जी अपना पक्ष रखते हैं। और जैसे मैंने कहा कि वो पक्ष शराब के घोटाले को लेकर के शायद आज उस पर कोई टिप्पणी करेंगे, बात करेंगे, उस पर ना करके एक महिमा मंडप या चाटुकारिता का काम जो है आज सिसोदिया जी एक प्रस्ताव के माध्यम से अरविन्द केजरीवाल को लेकर के करते हैं। और उस प्रस्ताव को जब मैं देखता हूं तो अफसोस होता है कि एक तरफ तो अरविन्द केजरीवाल महात्मा गांधी जी की समाधि पे जाकर के आरोप लगाते हैं, हॉर्स ट्रेडिंग का आरोप लगाते हैं, खरीद फरोख्त का आरोप लगाते हैं, लेकिन अपने इस प्रस्ताव में कहीं उसका जिक्र नहीं करते हैं, रिकॉर्ड पे लेकर के नहीं आते हैं कि कौन उनके विधायकों को खरीदने का काम कर रहे हैं या हॉर्स ट्रेडिंग का सरकार को गिराने की साजिश हो रही है। तो ये वो प्रस्ताव की हमारे पास कॉपी है जो आज प्रस्ताव वहां पास किया गया। इस प्रस्ताव के दौरान कहीं उस बात का जिक्र नहीं है। तो प्रश्न ये भी उठता है, क्या केवल दिल्ली की जनता को गुमराह करने के लिए अरविन्द केजरीवाल इस तरह के प्रस्ताव अपनी तारीफ में कसीदे पढ़ने के लिए, खुद मुमिया मिट्ठू बनने के लिए जो लगातार इस तरह का काम करते रहे हैं, वही काम आज एक बार फिर इस प्रस्ताव के माध्यम से अरविन्द केजरीवाल के लोगों ने किया है। साथियों, यदि आप देखें भ्रष्टाचार के मसले पर यह सरकार पूरी तरह से घिरी हुई साबित नजर आ रही है और यह साबित हो चुका है कि इसमें भ्रष्टाचार हुआ है। लगातार अरविन्द केजरीवाल इस आबकारी नीति को लेकर के दिल्ली के लोगों के सामने नित नए दिन अपने पैतरे बदलते हैं। यदि इस, इस नीति को शुरुआत से आप देखें, जब इस नीति की बनाने की सोच इन्होंने डेवलप की तो शीला जी के द्वारा बनाई गई जो शराब नीति इसमें चल रही थी उसके ऊपर प्रश्न उठाए गए, उसको गलत साबित करने के लिए कहा गया कि आबकारी नीति ठीक नहीं है, इससे दिल्ली की जनता का रेवेन्यू लॉस हो रहा है और एक नई नीति हम लेकर के आएंगे। वहां से सिलसिला बढ़ता है। हालांकि इस नीति का विरोध कांग्रेस पार्टी लगातार करती रही क्योंकि इसमें भ्रष्टाचार की बातें निरंतर हमारे पास पहुंच रही थी, जिसकी लिखित रूप में हमने कंप्लेंट और शिकायत दिल्ली पुलिस कमिश्नर में भी की थी और जिसकी जांच ईओडब्ल्यू में चल भी रही है।